नमस्कर दोस्तों व्रि के लिए में आपको 10 माडल पेपर प्रोईड करा चुका हूं और थको रहे हो को चुकी हैं अगर आप हमारी चैनल अथा शुरू करना करें अगर आप हमारी मीडूरे चैनल पर नई हैं तो चैनल विद्यारती अंग्रेजी में 85% विद्यारती गणित में और 75% विद्यारती दोनों विश्यों में उत्रीन हुए यदि दोनों विश्यों में अनुत्रीन 40 विद्यारती है तो परिक्षा की संख्या परिक्षारतियों की संख्या कितनी विद्यारतियों की संख्या बतानी आप मतलब कि जो कोमन निकल जाएगा इसका माइनस 75 कर देंगे तो टोटल जो उत्रीन हुए वह हो जाएगे 90 ठीक है 80 प्लस 85 मैंस 75 एक वस्टू 90 परशंट हो जाएगे टोटल उत्रीन हुए तो अनुत्रीन कितने होंगे टोटल अगर 100% माने जिसमें 90% आगए में पास उत्रीन ह हुए तो जो अनुत्रीन हो जाएगे वह सो माइनस 90 परशंट और थार्त जो अनुत्रीन है वह जाएगे अपने पास 10% तो 10% अमारे पास अनुत्रीन आ गए तो 10% अगर हमारे पास अनुत्रीन आ गए और हमें संख्या दी गई थी कि 40 विद्यारती जो है वह अनुत्रीन ह हुए है तो कुल द्यारती कितने हो जाएगा अनुत्रें Exactly संक्या वह कुल विद्यारती की संक्या का कितना प्रसंत meu थे तो हो tad हो जाएगा तोह जाएगा कुल चालीस लोगा हो जाएगा कुल था कि इन्टू डस सर हो जाएगा अगला क्योशन देखिए मिर्दा संरक्षन की उस विदी को क्या कहते हैं जिसमें पोदो के बीच चटान अनावरित भूमी जेव पदार जैसे परवाल से ढख जाती है तो भई क्या कहते हैं उसे वो कहते हैं भई मल्च बनना मल्च बनाना उप्शन नमर ए जो फल है ठीक है वही सेब जो है एक गुद्दार फल होता है उप्शन नमर बीस का करेक्ट अंसर हो जाएगा अगला क्यूशन देखिए एक हजार एक पैन और नो सो दस पैंसिल विद्धारतियों में इस परकार बाटना है कि वरत एक विद्धारती को समान संख्या में पैन औ अधिकतम कितने विद्धारती होंगे तो देखिए वही जब इस परकार का क्यूशन आए तो आपको बस इतना सा करना है कि जो एक हजार एक है और जो नो सो दस है उसका मैंसे निकालना है तो इसका मैंसे आप निकालना है तो इसका मैंसे आएगा आपके पास इसका मैंसे आ इक में से जाता है तो अधिकतं विदारत्यों की संख्या में से तो हम हमें बतानी नहीं है जब मैंसे हमार पांबर सी तो हो जाएगा घरा एग्स eyebrows को सुनल्ध दूसर पूसर बारत का पहला मेगा अरतिक शेत्र कि स्थापित किया गया तो किस में किया है वो किया है मूंबई महाराश्ट कैंचे मुंबई शहन में अर्थारज fusion नंबे नर्ण नहीरू बंदरगा पर श्थापित किया गया बट option number B जो है इसका correct answer हो जाएगा अगला question देखेंगे A किसी कारे को 12 दिन में कर सकता है B A से 60% अधिक्तम है तो B इसे पूरा करने में कितने दिन लेगा तो देखें भई कैसे करेंगे इस सवाल को A एक दिन में मान लो कितने unit करता है भई A किसी कारे को 12 दिन में कर सकता है A किसी कारे को 12 दिन में कर सकता है तो B से 60% अधिक्तम है तो B इस कारे को कितने दिन में करेगा तो भई देखें कैसे निकालेंगे भई मानते हैं कि A जो है वो एक दिन में 10 unit काम कर लेगा यह हमने माना है कि ए जो है वो एक दिन में दस यूनिट काम कर लेगा ठीक है तो बी एक दिन को जो भई कितना परसंट दे रखा है साट परसंट अधिकतम दे रखा है तो बी का कारिया कितना हो जाएगा अगर यह दस यूनिट करता है माना है जो हमने तो B कितना है 60% अधिक तो 10 का 60% करके अधिकतम करेंगे तो कितना जाएगा 16 क्योंकि 10 का आप 60% निकालिए और उसको 10 में जोड़ दीजे तो आपके पास जाएगा कितना 16 ठीक है तो अब देखिए कैसे करेंगे तो B द्वारा कारिया किया गया कारिया देखिए कितने दिर में हो जाएगा B द्वारा काम को पूरा करने में लगा समय कितने दिर में हो जाएगा भई देखिए कितना हो जाएगा वो जाएगा 12 इंटू जो 12 हमने जो दिन है A का इंटू जो 10 है क्योंकि A किसकी यूनीट है दसकी और बटि जो B की यूनीट हो जो जाएगी 16 तो ये ओजाएगा B दूआरा किया गया काररे क्योंकि भई जो यूनीटों की संक्य जब हम निकाल लेते हैं तो इसके सीधा-सिधा into कर दीज़ाएं आपके A के कारिय से तो आपके B का कारिय JAC निकल जाएगा कितने दिन में करेगा तो ये इसको solar कर रीज़ की तो आपके पास आजएगा साथ सही एक बटा दो तो साथ सही एक बटा दो में वो भी अपना कारेस हमापत कर लेगा तो इसका option number D है वो correct answer हो जाएगा अगला क्योशन देखिए क्योशन number 8, कांग्रेस की पर्थम महीला अद्दिक्स को ती तो वही कांग्रेस की जो पर्थम महीला अद्दिक्स थी वो थी एनी बेसेंट ऑप्शन नमबर सी जो है इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा अगला कुशन देखिए निम लेखित में लुप्त संक्या को बताएगा वई पांच ग्यारा सतरा तेशी करतीस आपको दिया गया है लुप्त संक्या आपको बतानी है तो देखिए कैसे निकाल पांच और ग्यारा है इसमें आप देखिए पांच और ग्यारा क्या है एक आपकी अबाज्य संक्या है बिलकुल अबाज्य संक्या है और पांच से पहले पांच के बाद जो अबाज्य संक्या होगी वो कौन सी होगी साथ होगी और ग्यारा और सतरा के बीच में एक और अब वाजय संक्या होगी वो कोंची होघी हुगी सब्धी अबाजय संक्या हैं पतलब यह पंद्ध अब जो आया था इसके वाजे अबाजय संक्या होगी वो खोगी तो वह जाएगी 29 खी अब देखेंगी 31 31 और 41 31 इसके बाद जो अगली अबाजय संक्या आएंगी जो ऑप्शन में दी गई है वो कौन सी 31 के बाद तो सीधा 41 ही आएगी 31 ही तो OUTला गई जो लुट होगी और 31 और 41 के मददे कौन सी होगी यह वो होगी कौन सी 37 तो जो अबश्च लुट संक्या आजाए गए दी गए यहॹपदर 5 के बाद 7 के गए तेरा लुट होगी थी उसके बास सतरा थी 17 के बाद में 19 लुप्त हो गई थी 23 के बाद में 29 लुप्त हुई फिर 31 तो 31 के बाद में 37 लुप्त हुई और 41 तो जो सही option हो जाएगा हमारा option number D 41 इसका लुप्त संक्या हो जाएगी अगला question देखिए रंथंबोर अब्यारण भारत के किस राज्य में इस्तिता तो रंथंबोर जो है वो राजिस्तान में इस्तिता ओप्शन number C जो इसका correct answer हो जाएगा अगला question देखिए किस मुगल समराट के सासन के दोरान भारती है मुगल चित्रो का उद्गम हुआ था तो भई वो किस के दोरान हुआ था देखिए वो हुआ था हुमायू के दोरान में ठीक है हुमायू के सासन काल में हो तो option number जो A है इसका correct answer हो जाएगा अगला question देखिए क्या दिया गया है समान आयतन के दो गिलास करमसे आदे और तीन चौथाई दूद से भरे हैं बाद में उनमें पानी मिला कर उन्हें लबालब कर दिया जाता है तत पस्चात उनके इस द्रव को दूसरे बरतन में उडेला जाता है इस बरतन में दूद का पानी से क्या अनुपाद है देखिए भी दूद से पा तैका बहते हैं आद इएर तीन चौथाई से भरे हुए। और पानी में लग लब लब कर दिया बाद में तो देखिए किस तरह से C, D वो आजाए अब आपके पास हो च्तों treats पाद एक फिक के पात परेक्द क्यों है. देखिए वह आजाएगा एप में ए-पलस-बी ती करा से प्लस-ड प्लस-ड अनुपात इनका और बी अपनी में ए-पलस-बी और इसमें प्लस बी और इस दर सी लिया जाए तो फिसमें डी लेना पड़ेगा डी अपॉन में सी प्लस डी इस प्रकार्सिस को निकालेंगा अब इसे सोल कर लिजे यह दे रखा था और बटे एक बटा दो प्लस तीन बटे चार यह आ जाएगा अनुपात हो जाएगा एक बटे दो प् को क्या लिखेंगे तो पहले तो देखिए रैट को कैसे इन्होंने नो सो बारा लिखा तो देखिए कैसे लिखा भई जो आर होता है वो आता है अठारवे अक्सर पे अंग्रे जी माला के तो एक प्लस आट हो गया नो ए आता है एक अक्सर पे तो एक का एक ठीक अटी आता ह है 20 वे नमबर पे तो 55 प्लिबर तो 3lexe50 पूलिगी इसको समती है जो है ब्लिभयब्ख को डिखा किर्यक्ट अगा धी है question number 14 यदि टाटा को पीए पीए पापा लिखा जाता है तो टाल को क्या लिखा जगा देखिए भई ए जो है वो एकी जगह आ गया और ए जो है वो एकी जगह मतलब कि एक अक्सर छोड़के दूसरा अक्सर ए एकदम सेम है एकदम सेम है इसमें इसमें कोई चेंजेज नहीं है पर टी को पी कैसे लिखा टी को पी किया क्योंकि पी से पहले चोथा अक्सर होता है चाटी इस तरह से और पी से पहले चोथा अक्सर होता है टी तो इस प्रकार से तो इसको लिख दिया ठीक है तो इसी प्रकार से मिट्च को एक की चाहता तो पीए है की कि युक्ष कاي टॉ हो जाएगा अगला क्योंशन देखिए जन गन्ना दो जर ग्यारा के अनुसार जीरो से च्छे वर्ष के बच्चों का सरवादिक लिंगानुपात वाले कौन कौन से दो राज है तो भाई जो अरुणाचल पर्देश में गाले और एक मिजोरम तीसरा राज है यह सबसे अधिक लिंग अनुपात वाले है अनुनाचल पर्देश का तो भाई नो सो बेंटर और बाकी इन दोनों का नो सो सत्तर है लिंग अनुपात तो ऑप्शन हम जो डी है इसमें करेक्ट हो जाएगा एव बी दोनो अगला देखिए यदि लागत मुले और विक्रे मुले का अनुपात 10 अनुपात 11 हो तो लाब परतिशत क्या होगा तो देखिए वई किस परकार से करेंगे इस सवाल को देखिए जो लाब परतिशत होता है लाब परतिशत इसका फूमला मैं आपको बता दू क्या होगा वई जो हो जाएगा विक्रे मुले माइनस लागत मुले अपोन में जब कुशन देखिए A, C, E, G, I, K में अगला पद आपको बताना है अगला पद क्या होगा तो देखिए किस तरह से निकाला है देखिए इन समय प्लस दो प्लस दो का प्लस दो इसमें भी C, D, E, फिर प्लस दो प्लस दो है तो के के बाद J, K, L, M तो M हो जाएगा अगला पद ऑप्शन नमबर D इसका करेक्टन सर हो जाएगा पपीते का रंग पीला किस कारण से होता है तो भई वो होता है कैरी के का स्थरीन ये जो है ऑप्शन नमबर D कैरी के सान्थिन इसके कारण इसका पीला रंग होता है ठीक है तो ऑप्शन नमबर D जो है इसका करेक्टन सर हो जाएगा आगला क्योशन देखिए क्योशन नमबर 19 चाइनिज ग्रीप शब्द का प्रियोग निम्न में से किस खेल में क्या जाता है तो भई वो क्या जाता है टेबल कि 10 चक्कर में तो वो 4.40 किलो मिटर की दूरी तेह करता है ठीक है तो अब देखिए क्या दिया हुआ है अगर इतना दिया हुआ है तो 4.40 किलो मिटर मतलब की 4.40 इंटू 1000 मिटर कर देंगे 1000 से इंटू कर देंगे तो हमारे पास किलो मिटर में कनवर्ट हो जाएगा तो वो हमारे पास क्या जाएगा भई वह जाएगा चार सो चालिस मेटर आ जाएगा हमारे पास सीधा सीधा तो अब देखिए जो एक चक्र में जो तैकी गई दूरी आ गई हमारे पास कितनी सीधी सीधी 440 मेटर आ गई 440 मेटर आ जाएगी एक चकर में तैगी गई दूरी कैसे आई क्योंकि हमने इसका साथ इसाथ 10 से डिवाइड भी कर दिया देखे भई क्योंकि 4.40 किलो मेटर दिया हुआ था ठीक है इसको मैंने मेटर में चेंज किया तो मेरे पास क्या आ जाएगा इसको 1000 से इंटू करना पड़ा मुझे मेटर में चेंज करने के लिए ये पोइंट अटा नीचे 100 आया 2-0 काटे तो 440 मेटर आ गया था कि 4.40 किलो मेटर अब 10 चकर में जब 4400 मेटर की दूरी तैगी है तो एक चकर में कितना हो जाएगी 10 का डिवाइड कर देंगे तो 440 मेटर आ जाएगी तो जो एक चकर में तैगी की दूरी आई वो आगई 440 मेटर ठीक है अब देखिए बड़ी अगर वरत्त में की है तो वरत की परीदी क्या होती है वरताकार खेत है तो वरत की जो पृर्दी होती ही वह 2 5 Ã होती है तो प्रिन हमारे पास आगी 400 क्योंकि दूरी आगी थी एक चक्कतर की तो यह आगी 440 थीख है। अब इससे आर का मान नीकालो जो जब आप आर का तो इस आर का मान आपके पास आयागाया जब आप इसए इक्विशन को इसले किस्टूम इद्व होटो आपके पास आजएगा आर बराबर नमबर जो B है इसका correct answer हो जाएगा अगला क्यूशन देखिए अन्य तीन तीनों में से बिन कौन सा है तो बहुत बताना है आपको इन में से कौन सा है तो देखिए कैसे निकालेंगे जो आर और बीस है जो आर है और बीस है तो बहुत आर जो होता है अंग्रेजी वर्ण माला म कौन से अक्सर पर होता है वो होता है अठारवे अक्सर पर ठीक है भई पी जो होता है वंग्रेजी वर्ण माला में कौन से अक्सर पर होता है वो होता है वो होता है यू होता है वो 21 पर और एल होता है कौन से उस पर बारवे नंबर पर तो मतलब कि भई पी 16 16 वे पर होता है यू भी किस्वे पे होता है और एल भी बार वे पे होता है तो सही सही अंक इनके साथ जुड़े हुए लेकिन आर है आर अठारवा तो और इसके साथ अंक जुड़ावा बीस अत्मतब की जो भिन है वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका करेक्ट अंसर निम लिखित शब् कोस के दिये गए करम के नुसार लिखे भई शब्द कोस के करम के नुसार लिखना है तो देखे किस प्रकार से लिखेंगे शब्द कोस के करम के नुसार सबसे पहले जो आजाएगा वो आजाएगा आपके पास अकैडमिक उसके बाद आजाएगा आपके पास एक नंबर वा जाएगा चार एक तीन पांच दौ अप्शन नमबर एसका करेक्ट अंसर हो जाएगा अगला क्योशन देखिए अगला क्योशन है क्योशन नमबर 23 वर्ष 1928 में भारत में आये उस कमिशन का नाम बता है जिसका उद्देश भारत की समयदानिक विवस्ता में सुदार करना था तो वो था वही साइमन कमिशन ओप्शन नमबर जो डी है इसका करेक्ट अंसर हो जाए आगला क्योशन देखिए राम ने चोकुलेट खरीदी और वहाय उन्हें अपने बच्चों में बीच में समान रूप से बाटना चाता है यदि वह हर एक को 15 चोक्लेट देता है तो दो चोकलेटें बच जाती है और यदि हर एक बच्चों की संक्याए है तो देखिए हमें पता नहीं भी बच्चे कितने हैं ठीका बढ़ना सीधा-सीधा इसका answer आजयता तो भई परशनी किया बोल रहा है कि अगर 15 चोकलेट पर तेक को बाड़ता है 16 चोकलेट अगर पर तेक बच्चे को बाड़ता है बंदरा X तो उसके पास जो है दो चोकलेटे बच जाती है था प्लस दो हो जाती है उसके बाद दो चोकलेटे बच जाती है और दूसरा कह रहा है कि अगर 16 चोकलेटे देता है तो दो चोकलेटे कम पड़ जाती है था तो दो बच जाती है और 16 बाड़ता है तो दो उसके पास कम पड़ती है ठीक है तो देखिए इस से आप X कमान निकाल रो एक्स कमान आपके पैसा जाएगा इसका पक्सांतरन कर दो माइनस दो इससे आज़ागा माइनस X अर्थाद माइनस X बराबर माइनस 4 अर्थाद X का माना गया 4 तो जो बच्चे हो गए वो कितने हो गए X बराबर 4 बच्चे हो गए उसके भई ठीक है तो बच्चों की संग के आगई 4 अब देखिए राम ने कितनी चोकलेट खड़ी दियोंगी किसी भी एक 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 क्वेशन में कि वही अगर 4 बच्चे है चारो बच्चों को वो 15 पंद्रा चोकलेट बार देता है अर्था चार इंटू पंद्रा तो इक्वेशन कहा रही थी कि उसके पास दो चोकलेटे बच जाती है तो दो चोकलेटे उसके पास एक्ष्ट्रा आ गई तो पंद्रा चोकू साठ साठ प्लस दो अर्था तुसने बासर चोकलेट खड़ी थी सबसे पहले हो जाएगा प्लस और लुए प्लस भी आपको ओप्फ्टन नंबर स्टा जाए रिखा है चार दो तीने चार दो तीने डॉने जो आपको देखा है ऊपशन नमबर में इसका क्रिक्टेंसर हो जाएगा हम二 व्ता खड़ी उस्टन ऊंब देख वा कौन सा गधन परदान मंतरी मुद्रा बैंक योजना के संबंद में तो जो ऑप्शन नमर यह देखिए यह स्वेरोजगार उपलब्द कराने हेतूर रिन परदान करता है ऑप्शन नमर एसका करेक्ट अंसर हो जाएगा अगला क्योशन देखिए बैई किस प्राचीन वेद में संगीत का परथम साक्षय मिलता है तो वो मिलता है बैई सामवेद में उप्शन नमर सीज का करेक्ट अंसर होगा आगला क्योशन देखिए पांच परसेंट प्रतिवर्स चक्रवर्दी ब्याज की दर से चार हजार चोईस माँ बाद कितने हो जाएंगे बैई पांच परसें इस जहांबर की दर से तो सीदा सीदा फ्रों ला निकाल दीजे बैई चक्रवर्दीं मिष्ण होता है क्या होता है मूं धन टू और modal गया कि 4000 4000 की दिया गया ने 4000 4000 दिया गया मूल धन वन प्लस दर दी गई है आपको कितनी 5 पर 5 परतिशाद दे रखिए तो 5 जाएगी दर बटे सो और समय दिया हुआ है 24 माए मतलब की 2 साल 24 माए मतलब 2 साल अब सोल करना है आपको इसको सोल करोगे दिवाब तो आपके पास एक अमान कितना आ जाएगा भाई 4410 ओप्शन नमबर जो डी है वो इसका करेक्टन सुरू दाएगा वह फॉमला मैंने बता दिया था तरीका मैंने बता दिया कैलकुलेशन आप खुद कर सकते हैं अगला क्यूशन देखिए A B की पतनी के पती का भाई है C O D की बहने है B की बहने है A का C से क्या संबंद है तो भई A B की पतनी का भाई है जो A है वो B की पतनी का भाई है तो B की मानलो पतनी ये हो गई अब भी पता नहीं ये कौन है ये B की पतनी का भाई है जो A है B की पतनी का भाई है सोरी बी की पतनी के पती का भाई है बी की पतनी के पती मतलब कि बी की पतनी के पती तो बी ही हो गया उसका भाई है वही ए जो है बी की पतनी के पती का भाई यह है जो बी की पतनी के पती का भाई है तो मतलब यह इसका भाई हो गया ए ठीक है अब देखिए C और D B की बहने हैं तो C और D महा लेते हैं ये C और ये D है ये B की बहने हैं ठीक है भई A का C से क्या संबंद हुआ तो A का C से क्या संबंद हो गया भई ये जब आपस में भाई थे और B की ये दोनों बहने हैं तो ये दोनों भाई हैं तो इसकी भी तो बहने हुई वो तो ये इसका क्या हो जाएगा भाई ए इसका भाई हो जाएगा अगला क्यूशन देखिए निमलिकित में से विकलपों में चुनके बताईए कि कौन सा शब्द अक्षरों के परियोग से नहीं बनाया जा सकता तो भी देखिए यह देखिए आप ऑप्शन नमबर बी देखिए पॉमपस इसमें ओ दो बार लिया गया जबकि हमारे पास दिये गए वर्ड में ओ एक बार यह अर्थार जो बी वर्ड है जो इससे नहीं बना जाएगा अगला क्यूशन देखिए दो इस्टेशन ए और बी 138 किलो होके शुरू होती है और एक ही और 36 किलो मिटर परती गंटे की रफ़तार से चलती है वे किस समय मिलेंगी तो देखिए इस सवाल को किस तरह से करेंगे भाई क्या दिया हुआ है कि जो ए है जो ट्रेन ए है मान लेते हैं यह है वो साथ बचके पंदरा मिंट पे निकलती है हो चलती है और जो दूरी है एक ही बचके बचके अर्थार कितना मिंट हो गए वही पैंतालिस मिंट तो पैंतालिस मिंट में जो तै की गई दूरी आएगी वो देखिए हम किस परकार से निकालेंगे पैंतालिस मिंट में साथ मिंट हो गए और स ब banana मिंट तो इसको एक बार लापंट इसमों के रिफटार से मॉइब है मर पास भैस समय आ गया चाल दी हुई है इन दोनों को इंटु कर दूंगा तो दूरी आ जाएगी तो दूरी आ गई कितनी 18 km ठीक है अब देखें दोनों ट्रेनों की जो बीच की दूरी तोटल जब 138 km के मिलने का समय होगा दूरी बटे चाल किणी हो रहे हैं कि मिलने का जो समय होगा तो नुमिछ के मिलने समय होगा वmber Walmart जाएगा डूरी बटे चाल ठीक है दूरी हमारे पास आगी थी 120 क्योंकि अभी अभी हमने निकाला 138-18 करके 120 आगई और चाल अभी अभी हमने निकाला आप एक सिक चाल जोड़ के 60 तो जो आजाएगी जो टाइम आजाएगा वो आजाएगा दो गंटे बाद 60 को जब 120 से डिवाइड करेंगे तो अधार्थ 10 एम पर वो मिलेंगी दस बजे सुबह उप्चन करेक्ट अंसर हो जाएगा अगला कुशन देखिए अलोरा का प्रसिद विश्व मंदिर जिसको कृष्ण पर्थम ने बनवाया था किस सदाब्दी का है तो वह किस सदाब्दी का है वह आठवी सदाब्दी का ठी अगला क्योंशन देखिए कि क्योशन नमर चोतीस परतिष्ठा बदनामी से उसी प्रकार संबंदित है जिस प्रकार ख्याती या फीर यश की संबंदित हो देखिए इस का क्या हो जाएगा तो Yes का क्या हो जाएगा? अप Yes अर्थार जो ख्याती का अप कीरती तो Option No. C है इसका correct answer हो जाएगा अगला क्योषण देखिए कौन सी उत्राकर्ती प्रश्ण आकर्ती को पूरा करेगी? तो देखिए भई इसको कौन सी उत्राकर्ती पूरा करेगी? तो option number A देखिए आप बिल्कुल इससे match करेगा जैसे आप इसमें रखोगे तो option number A है उसका correct answer हो जाएगा अगला question देखिए निम्न में से कौन गंगा नदी की सायक नदी नहीं है तो जो वही चंबल नदी है वो सायक नदी नहीं है गंगा नदी की तो option number D है इसका correct answer हो जाएगा अगला question देखिए वहन जग दिया गया है A plus B plus C into A B plus B C plus C A minus A B C का सही मान क्या होगा तो देखिए वही सही मान कैसे निकालेंगे जो A plus B plus C है उसको A B plus B C plus C A से into करना होगा अब देखिए into करिए क्या आएगा इसको इसे into करिए क्या आएगा सबसे पहले A को इंचर तीनों से into करेंगे तो A square B plus A B C plus A square C अब B को into करेंगे इन तीनों से A B square plus B square C plus A B C अब C को इंटू करेंगे तो A, B, C प्लस C स्क्वाइर B प्लस C स्क्वाइर A माइनस ABC आपको दिया हुआ है ये बाहर ये इंटू करने पर आगया सोल कीजिए भई ABC, एक ABC से एक ABC कार दीजे तो 2 ABC बचेगा बाकी जुड़ जाएंगे तो A, B, B, Q, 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 इंटू करने पर जो आया था वो क्या आया था कि A square B plus A square C plus A B square plus B square C plus C square A ठीक है प्लस B C square plus 2A B C अब जो विकल्प आपका C है A plus B, B plus C और C plus A जब आप इसको इंटू करोगे आपस में तो बिल्कुल यही चीज आएगी आपके पास बन के बिल्कुल यही चीज आएगी आपके पास बन के अर्थार जो अप्शन नमर C है वो इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा आप चेक कर लीजेगा अगला क्योशन देखिए निम्न में से कौन रेडियो अक्टिव पदार्त है जो रेडियो धर्मी परदूशन के लिए जिम्मेदार है तो भई जो यूरेनियम धोरियम और रेडियम यह जो तीनों ही है ये तीनों ही रेडियो अक्टिव परदारत है जो रेडियो थर्मी के लिए प्रदुशन के लिए जिम्मेदार है तो उप्चन नमबर डी इसका करेक्टन चुरू जाएगा ये सबी अगले देखिए A बराबर दे रखा है B का दो बटा तीन बाग B बराबर दे रखा है C का चार बटा पाँच बाग और A अनुपाद B अनुपाद आपको C ग्यात करना है तो देखी कैसे ग्यात करेंगे भई अगर A बराबर आपको दे रखाया है 2 by 3 B ठीक है और B दे रखाया है 4 by 5 C भई जब B बराबर 4 by 5 C दे रखाया है तो आप इससे C का मान भी तो निकाल सकते हैं इस तरह से वज़र गुणा करके तो C बराबर आजाएगा आपके पास 5 भी है पॉन में 4 सही बात है एक दम अब A अनुपाद B अनुपाद C आपको निकालना है तो देखें कैसे निकालनेंगे A अनुपाद B अनुपाद C A का मान क्या है 2 बटा 3 B और अनुपाद B का मान क्या है B का मान क्या है भई B का मान दे रखा आपको देखें B बराबर जब 4 बटे 5 C था तो आपने C बराबर निकाल लिया था इससे 5 B बाई 4 ठीक है यह आपने निकाल लिया था इससे ठीक है अब जो B हो जाएगा देखे इसको किस तरह से किया गया है कि A इसको आप क्या किये जो आपको ये दे रखा है ना इस तरह से तो आप इसको A की पद में फोम में चेंज कर लीजिए कि A का मान आगया B के पदों में C का मान भी आगया था B के पदों में five by four upon me ठीक है तो B किस form में हो जाएगा तो B हो जाएगा सिर्फ अकेला B समझे कि A जो हो जाएगा तो B का दो बटा तीन भाग और C हो गया वो B का पांच बटे चार भाग तो जो B हो जाएगा वो सिर्फ अनुपात अकेला हो जाएगा तो C क्या हो गया भई 5 B upon me 4 इस प्रकार से तीनों के अनुपात आ गए तो B B B आपस में कट जाएंगे ठीक है और यह हो जाएगा 2 बटा 3 अनुपात 1 अनुपात 5 बटे 4 अब इनको सोल कर लीजिए आपस में इंटू कर दीजिए आपके पास जब इंटू करेंगे तो आपके पास कितना आजाएगा आपके पास आजाएगा 8 अनुपात 12 अनुपात 15 यह इनका समानुपात हो जाएगा अठार जो option number D है वो correct answer हो जाएगा अगला question देखिए निमने समानतर चतरबुज में B A C का मान होगा B A C का मान ग्याद करना है इस कोण का मान आपको ग्याद करना है B A C का जबकि यह 60 डिगरी दे रखा और एक यह दे रखा चारिए देखिए वई 17 चतरबुज है तो 17 चतरबुज और जो शीर साभी में कोण होते है जो 60 डिगरी है और यह हो जाएगा योग होता है, वो 180 डिगरी होता है तिर बुझ के, तो ये हो जाएगा, 60 ये हो गया है, 60 और ये 40, माइनस कर देंगे, 180 में से, तो ये आ जाएगा आपके पास 80 डिगरी अर्थार्थ, जो इस कोण का मान आपके पास क्या गया, 80 डिगरी अब आप जानते हैं कि समांतर चत्रबूज है तो यह समांतर होंगी और समांतर चत्रबूज जब गोई तीरियक रिखा काटती है तो आपस में जड बनता है जिसमें ये कौन और ये कौन आपस में बराबर होते है तो भई ये 80 देर रेका है और अब ये है समानतर रेखा है ये कार्ट की तीरियक रेखा तो आपस में ये कोड़ोंगे बराबर तो ये 80 तो ये भी 80 अर्थार जो option number D है इसका correct answer हो जाएगा अगला कुशन देखिए बारत के राश्पती के पद के लिए कौन शपत दिलाता है तो भी वो दिलाता है बारत का मुख्य नयदी इस option number जो B है इसका correct answer हो जाएगा अनुचेद 60 के अनुचेद 60 में इसका राश्पती की सबत का प्रावधान है अगला कुशन देखिए दी गई उत्तर आकर्तियों में से संबंदित उत्तर का आकर्ती चुनिए बाई देखिए इस आकर्ती से यह आकर्ती कैसे बनी क्योंकि इसको 180 डिग्री पूरा गुमा दिया गया तो इसी प्रकार से इसको भी 180 डिग्री पूरा गुमा दीजिए तो आपके पाद जो उत्तर का आकर्ती आ जाएगी वो कौन सी आ जाएगी option number D वाली तो option number D है इसका correct answer हो जाएगा अगला कुशन देखिए अगला कुशन है 43 देखे वी यह कुशन आपको आ गया होगा sorry इसमें मैंने शायद गलत बता दिया थोड़ा यह देखिए option number D है इसमें यह line दी गई है तो option number D वाली line नहीं होगी यह गलत हो जाएगा जिसमें line नहीं है वर्टिकल तो गुमाया है इसको 180C पूरा तो वो तो सही था वो शायद मैंने देखा नहीं तो यह जो है इस आकरती को देखिए इसमें यह line नहीं है ठीक है तो इसमें जो यह होगा option number C होगा वो इसका सही होगा option number D नहीं होगा यह जो आकरती होगी यह सही होगी अगला किसमें देखिए 43 कौन सी उत्तरा करती person आकरती की दरपना करती है वही दरपना करती बतानी है आपको देखिए वही दरपना करती कौन सी हो सकती है तो दरपना करती के लिए आप देखिए जो जो बाया भाग है उसका वो तो दरपना करती में दाया भाग हो जाता है और जो दाया भाग है वो बाया भाग हो जाता है यह होता है दरपना करती में ठीक है तो वो आपको सिर्फ दिया गया है किस में वो आपको मातर इस वाली में आ करती में दिया गया है देखिए सिर्फ इसा करती में option number जो B है देखिए ये जो भाग है वो इदर की साइड आ जाएगा और ये जो वाला भाग है वो इदर आ जाएगा तो ये इसी में देएगा option number 20 का correct answer हो जाएगा अगला देखिए किसी घंडगा परश्ट शेह तरफ़ 54 बर्ग मीटर है तो उसकी भुजा क्या आओगी तो देखिए घंडगा पर penguin शेटzung आपपो सब्सक्रीक इसको डिवाइड कर दो भई यह आजाएगा कितना 56 बट्टे सोरी 54 बट्टे 6 और भुजा आपको निकाल नहीं है इसका स्कॉायर दिया हुआ है तो स्कॉायर से हटके इसका हो जाएगा अंडर रूट तो 56 बट्टे 6 का अंडर रूट यह कितना हो जाएगा भई नोची की चववन नो का अंडर रूट तीन तो अंसर आजाएगा भुजा तीन मेंटर ओप्शन नमर तीन बी जो है इसका सत्व रखते हैं हां बहुत से भारतीय एह इंसा में विश्वास िरकट में तो मैं है झाला फैर half a life किसकी पुष्टक है तो किसकी पुष्टक है भई वो है vs 9Pol option number c इसका correct answer हो जाएगा अगला question देखिए भई a plus 1 by a का आपको 11 दे रखा है तो a square plus 1 by a square का मान निकालना तो cdc बातें इन दोने का square कर दीजे square खोलिए a square plus 1 by a square plus 2 a b equals to 121 तो a square plus 1 by a square को अलग कर लीजे a से a कर जाएगा 121 minus 2 हो जाएगा तो आपके पास कितना जाएगा 119 अर्था option number c इसका correct answer हो जाएगा अगला question देखिए c i s f का मुख्याले कहां पर इस्तित है तो भई कहां इस्तित है भई वो इस्तित है नई दिल्ली option number जो a दिया हुआ है वो इसका सही हो जाएगा क्योंकि इसकी स्तापना c i s f इसकी जो स्तापना हुई थी यह हुई थी दिल्ली में वो हुई थी 1979 में ठीक है अगला question देखिए कि परशन से क्या 49 और 50 परशनों के उत्तर दीजिए इसमें देखिए क्या कर दिया है 6 दोस्त हैं वो a b c d e और f एक बंद वर्त में केंद्रा विमुक बैठे हुए है तो भई देखिए जो a b c d e है भई एक वर्त में बैठे हुए है और केंद्रा विमुक मतलब की केंद्र की और मुक करके अब देखिए कैसे कैसे बैठे है कि जो e है वो d के दाई तरफ है मान लेते हैं कि भई जो ये e है ठीक है मान लेते हैं कि ये e है तो अगर केंद्रा विमुक मतलब इसका मुँ इदर है अर्थाद ये इसका दाया हो जाएगा और ये हो जाएगा इसका बाया अब देखिए E जो है वो D के बाई तरफ है E जो है D के बाई तरफ तो D के बाई तरफ आ गया क्या E क्योंकि E का D का बाई तरफ ये हो जाएगा और दाया ये हो जाएगा अगला देखिए C जो है वो A वै B के मद्दे है C जो है वो A वै B के मद्दे है और जो F है वो E वै A के मद्दे है सबसे पहले F को देखिए भई जो F है वो E वै A के मद्दे है तो E वै A के मद्दे मान लेते हैं भई यह हो गया अब देखिए क्या बोला है तीसरा वाला देखिए वापस A वै B के मद्दे में C है A वै B के मद्दे में क्या दे रखा है C दे रखा है तो मालेते हैं ये A है दिया हुआ है और ये मालेते हैं कि ये कहीं न कहीं मालो ये हो जाएगा B और A वे B के मत्दे दिया हूँ है C तो ये तो हमारा बने गागा चार्ट अब देखिए का क्या क्यूशन पुछा है C के بाई और कौन बेठा है C के बाई और कौन बेठा है C के बाई और तो अब इदर की मद्य बढ़े पचास वा ई किन के मद्य बढ़े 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 फोर डी के मद्य बढ़े इसका उप्शन नमर कौन सा सही हो जाएगा वो हो जाएगा देखिए यह देखा दिता फ यह रहा तो जो अप्शन और इसका हो धा दोस्तों यह थे ध ohh हमारे NTPC के आज मोडल पेपर 8 के 50 क्योशन इसी परकार से आपको आगे भी मोडल पेपर के 50 क्योशन मिलते रहेंगे यह सबी जो मोडल पेपर हैं यह आपके पिछले वर्ष लगे थे मैं आपको पहले बजा दूँ यह प्रीवेस एक्जाम के क्योशन पेपर हैं आपके तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक जय हिन जय भारत